दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे सैनिक समाचार चैनल में। दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे पूर्व सैनिकों के लिए दोस्तों, और इसमें हम बात करने जा रहे हैं PMR, जो लोग जो है ऑन रिक्वेस्ट डिस्चार्ज होके आते हैं सर्विस से, उनके बारे में बात करने जा रहे हैं दोस्तों। जो प्री मैच्योर रिटायरीज हैं उनको भी O R O P one, O R O P two और O R O P three का जो है बेनिफिट के ऊपर आज का इम्पोर्टेंट अपडेट रहेगा। और जैसा कि शुरुआत में जब वन रैंक वन पेंशन की जो इम्प्लीमेंट करने की बात की जा रही थी तो सबसे पहले यही कहा गया था कि जो प्री मैच्योर रिटायरीज़ हैं उनको इससे अलग नहीं रखा जाएगा और सभी प्री मैच्योर रिटायरीज़ को जो है O R O P one, O R O P two का इनका बेनिफिट मिलेगा। तब तो दोस्तों O R O P one ही था, तो ये कहा गया था। लेकिन दोस्तों एक बार फिर से जब इसकी इम्प्लीमेंटेशन हुई है और आप सब जानते हैं कि इसमें बहुत सारी विसंगतियाँ थी और उस विसंगतियों की वजह से जो है एक तो जो है जे सी ओज ओ आर्स को जो है काफ़ी कम इसका बेनिफिट मिला और सबसे ज़्यादा नुकसान जो है PMR को हुआ है, जो कि प्री मैच्योर रिटायरीज है उनको हुआ है। तो बात करते हैं दोस्तों डिटेल में अभी जो प्री मैच्योर रिटायरीज है उनके लिए अभी क्या अपडेट है और वन रैंक वन पेंशन पे जो है किस तरीके से जो है अब प्री मैच्योर रिटायरीज़ को इसका बेनिफिट मिलेगा। दोस्तों अगर चैनल पे आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों PMR को प्री मैच्योर रिटायरीज चाहे जे सी ओज़ हैं, ओ आर्स हैं, उनको भी वन रैंक वन पेंशन का बेनिफिट मिले। ऑलरेडी दोस्तों जब शुरुआत हुई थी तो यही कहा गया था कि they will be part of this one rank one pension implementation, लेकिन जब इम्प्लीमेंटेशन हुआ तो PMR को नहीं मिला। इसी को लेकर दोस्तों अब एक नई पहल की गई है और मुद्दा यही है कि PMR को भी जो इसका हक मिले और ये जो है वॉइस ऑफ एक्स सर्विसमैन की तरफ से जो है एक नया लेटर जारी किया गया है और उसमें जो है जो पॉइंट्स लिखे गए हैं उसके बारे में बात करेंगे। पहली बात है कि जो 1 जुलाई 2014 से लेकर 6 जून 2017 तक तीनों सेनाओं के ऑन रिक्वेस्ट डिस्चार्ज जवान OROP2 के हकदार हैं और इसमें है कि ऐसे अफेक्टेड जवान मांग कर रहे हैं कि उनका भी केस कोर्ट में फाइल किया जाए। बाकी सबको वन रैंक वन पेंशन का बेनिफिट मिल गया, लेकिन 1 जुलाई 2014 से लेकर 6 जून 2017 तक तीनों सेनाओं के जो JCOS उनको जो है पी जो कि On Request डिस्चार्ज हुए थे उनको नहीं मिला। और इसी की वजह से दोस्तों कोर्ट कोर्ट केस करने की बात की जा रही है। उन्होंने भी अपना मुद्दा रखा है। अब उनको ये उम्मीद है कि माननीय कोर्ट के द्वारा उनको न्याय प्रदान किया जाएगा। दोस्तों इसमें क्योंकि आंदोलन से हल निकालना मुश्किल है और देर किया तो कोर्ट का जो ऑप्शन है वो भी खो बैठेंगे। जिस तरीके से आंदोलन का स्टेटस चल रहा है, पिछले कई सालों से जो है जंतर मंतर पर जो आंदोलन चल रहा है और उससे कोई बेनिफिट नहीं हुआ। इसी वजह से कहा जा रहा है दोस्तों कि voice of ex serviceman society इस संबंध में केस तैयार कर लिया है और जल्द ही जो प्री मेच्योर रिटायरीज़ हैं उनके लिए ये जो केस फाइल किया जाएगा। इस संबंध में पहले ही जो है 2023 अगस्त को ज्ञापन दिया है और आर्मी रूल जो भी है इसमें उसके तहत जो है 1 जुलाई 2014 और 6 जून 2017 के पीरियड में जितने भी PMR हैं वो वो और पी टू के हकदार होंगे और ऐसे पूर्व सैनिक जो है लिस्ट बनाई जाएगी दोस्तों कि कितने लोग ऐसे हैं जो कि इससे अफेक्टेड हैं और उनको इनका बेनिफिट मिलना चाहिए था लेकिन उनको बेनिफिट नहीं मिला। और वो लिस्ट दोस्तों उसके बेस पर जो है जो केस दायर करने की बात की जा रही है, जो माननीय कोर्ट में केस फाइल करने की बात की जा रही है, वो केस फाइल किया जाएगा, जिससे कि जितने भी पूर्व सैनिक हैं जो On Request डिस्चार्ज हुए हैं उनको भी OROP2 का बेनिफिट मिल सके। दोस्तों OROP 1, OROP2 और PMR pre mature retirees के लिए एक अच्छा ऑप्शन है। दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.